इस वीडियो में हम समझेंगे Microscope. Microscope एक साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूज बहुत छोटे ऑब्जेक्ट को देखने के लिए किया जाता है, जिन्हें हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। ये chemistry, medicine, material science और कई साइंटिफिक डिसिप्लिन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Microscope को 1600 में नेदरलैंड और डेनमार्क के आईग्लास बनाने वालों ने इन्वेंट किया था। Microscope डिफरेंट टाइप के होते हैं, सबके पास अपना डिजाइन और कैपेबिलिटीज होती है, लेकिन वो सभी एक फंडामेंटल प्रिंसिपल पर काम करते हैं। Microscope Optical Instruments है जो बहुत छोटे ऑब्जेक्ट की ऑब्जर्वेशन और स्टडी के लिए डिजाइन किए गए हैं, जैसे कि बायोलॉजिकल स्पेसिमेंट्स, माइक्रोऑर्गेनिज्म, सेल्स और स्मॉल स्ट्रक्चर की डिटेल्स के लिए। Microscope दो टाइप के होते हैं, सिंपल Microscope और compound microscope. Simple microscope. Simple microscope ऐसा Microscope है जो मैग्निफिकेशन के लिए सिंगल लेंस का यूज करते हैं। सिंपल Microscope में एक स्मॉल फोकल लेंथ वाला कॉन्वेक्स लेंस होता है। Application of simple microscope. ज्यादातर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जैसे कि स्कूल और कॉलेज अपने लैबोरेटरीज में Microscope का यूज करते हैं। डर्मेटोलॉजिस्ट डिफरेंट स्किन डिजीज को पहचानने के लिए सिंपल Microscope का यूज करते हैं। कंपाउंड Microscope. कंपाउंड Microscope एक ऐसा Optical Instruments है जिसमें कि स्मॉल ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई करने के लिए मल्टीपल लेंसेज का यूज होता है। इसमें दो लेंस यूज किए जाते हैं जिसके कारण इसे कंपाउंड Microscope कहा जाता है। इसमें एक लेंस को आईपीस और दूसरे को ऑब्जेक्टिव लेंस कहा जाता है। कंपाउंड Microscope को डिटेल में समझने के लिए पहले हमें इसके बेसिक कंपोनेंट्स को समझना होगा। Components of compound microscope. Objective lens. ये लेंस नोज पीस के ऊपर होता है। ऑब्जेक्टिव लेंस ऑब्जेक्ट की रियल इन्वर्टेड इमेज को बनाती है। ऑक्यूलर लेंस। ऑक्यूलर लेंस को आईपीस भी कहा जाता है। इन लेंसेज के थ्रू छोटी इमेज को देखा जा सकता है। बेस। बेस जिसे फुट कहा जाता है, ये यू शेप्ड या होस हो शेप्ड के होते हैं। ये मेटालिक फ्रेमवर्क होता है जो Microscope को साथ में रखता है।
स्क्रूज फॉर एडजस्टमेंट। ये पेयर, कोर्स और फाइन एडजस्टमेंट के लिए यूज होते हैं। फाइन एडजस्टमेंट बॉडी ट्यूब और स्टेज को बहुत ही कम डिस्टेंस तक ले जाते हैं और कोर्स एडजस्टमेंट बॉडी ट्यूब और स्टेज को ऊपर ले जाते हैं। रिपोजिशनिंग करके एक क्लियर इमेज को ऑब्टेन कर सकते हैं। कंडेंसर। ये डायफ्राम के नीचे पाया जाता है। लाइट को बदलकर कंडेंसर की मदद से फोकस किया जा सकता है, जिससे इसे अप एंड डाउन किया जा सकता है। डायफ्राम। डायफ्राम ऑब्जेक्ट पर गिरने वाली लाइट की क्वांटिटी को कंट्रोल करता है। ये स्टेज के नीचे होता है। रिफ्लेक्टर। रिफ्लेक्टर एक मिरर है जो बेस के ऊपर अटैच्ड होता है। मिरर के एक साइड में एक प्लेन मिरर होता है, जबकि दूसरी साइड में कंकेव मिरर होता है। जब लाइट स्ट्रॉन्ग होती है तब प्लेन मिरर का यूज किया जाता है और जब लाइट वीक होती है तो कंकेव मिरर का यूज किया जाता है। मिरर और डायफ्राम के थ्रू ऑब्जेक्ट पर लाइट डाली जाती है। आर्म। कर्व्ड फ्रेमवर्क microscope के लिए वर्टिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। जॉइंट इंक्लिनेशन। अगर ऑब्जर्वेशन को बैठ कर परफॉर्म किया जाए तो मैग्नीफाइंग ग्लास को जॉइंट इंक्लिनेशन के थ्रू टिल्ट किया जा सकता है। Body tube. Body tube objective और ऑक्यूलर लेंस पर्टिकुलर पोजीशन पे फिक्स रखता है। Application of compound microscope. Bacteria और वायरस की स्टडी कंपाउंड microscope की मदद से पॉसिबल है। कंपाउंड microscope का यूज फोरेंसिक लैबोरेटरीज में होता है। इसे मेटलर्जी में भी यूज किया जाता है। Working of compound microscope. Compound microscope में ऑब्जेक्ट लेंस को सामने रखा जाता है और आईपीस को पीछे। जब ऑब्जेक्ट से लाइट रे ऑब्जेक्ट लेंस पे इंसिडेंट होती है, तब वो ऑब्जेक्ट लेंस के फोकस पॉइंट पे एक इन्वर्टेड इमेज बनाती है। इस इमेज को मैग्नीफाई करने के लिए आईपीस का यूज होता है। आईपीस को एक स्पेसिफिक डिस्टेंस पे एडजस्ट किया जाता है ताकि इमेज को मैक्सिमम मैग्नीफाई किया जा सके। जब ऑब्जर्वर की आई को इमेज पे फोकस किया जाता है, तब ऑब्जर्वर को एक वर्चुअल मैग्नीफाइड इमेज दिखाई देती है जो आईपीस के थ्रू बनती है। Thanks for watching. If you like this video, please like and subscribe our channel.